सोवियत संघ का महाशक्ति बनना, उसके बाद विश्व के वर्चस्व की दौड़ में अमेरिका के साथ रहना, अमेरिका के साथ पीछा करना, शीत युद्ध शीत युद्ध के काल की विभिन्न घटनाएँ, सोवियत संघ का इन घटनाओं पर असर और फिर उसके बाद सोवियत संघ का पतन। इस पतन के साथ दो ध्रुवीय विश्व का अंत और इस अध्याय, इस विषय का मूल विषय यहाँ समाप्त। दो ध्रुवीय विश्व एक ध्रुवी हो गया, राजनीतिक परिस्थितियाँ बदल गईं और इस बदलते राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में जिसमें साम्यवाद समाप्त हुआ और पंद्रह नए देशों का जन्म हुआ और इसके साथ ही सोवियत खेमे के विभिन्न देश अब अपनी नई विदेश नीति बताने के लिए, बनाने के लिए स्वतंत्र हो गए। इस पूरी परिस्थितियों पर देश के, दुनिया के भिन्न देशों की पैनी नज़र थी। भारत भी इससे अछूता नहीं था, खासकर तब जब भारत का सोवियत संघ से ज़्यादा निकट का संबंध था उस काल में संयुक्त राष्ट्र संघ की, संयुक्त राज्य अमेरिका की तुलना में उससे उसके थोड़े निकट संबंध थे। और निकटता का एक कारण यह भी था कि भौगोलिक दृष्टि से सोवियत संघ भारत के काफ़ी निकट था। स्वाभाविक है, सोवियत संघ का विघटन भारत के लिए एक बहुत बड़ी चिंता का विषय था। लेकिन सौभाग्य से भारत ने बीते कालों में, बीते 40 वर्षों में, चार दशकों में मात्र उसने अमेरिका और सोवियत संघ के साथ अपने संबंध मधुर बनाए ही नहीं रखे, बल्कि सोवियत संघ के अंतर्गत आए हुए विभिन्न जो देश थे, जो बाद में पंद्रह गणराज्यों में बटे, उनके साथ भी व्यक्तिगत अच्छे संबंध रहे। और इसलिए जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तो भारत को उतनी दिक्कत नहीं हुई अपने संबंधों को बरकरार रखने के लिए उन देशों के साथ। तो चलिए हम पहले जानते हैं कि भारत के सोवियत संघ से संबंध कैसे थे। शीत युद्ध के दौरान उन चार पाँच दशकों में भारत और सोवियत संघ एक दूसरे के प्रति क्या नज़रिया रखते थे, इस पर एक थोड़ी नज़र रखें। इतना जान लें कि संबंध बहुत गहरे थे, बहुत अच्छे संबंध थे और इतने मधुर और अच्छे थे कि बहुत बार आलोचकों को ये लगता था कि शायद भारत अपनी मूलभूत विदेश नीति से हटकर सोवियत संघ की ओर ज़्यादा झुकाव रखा हुआ है। भारत की मूलभूत नीति क्या थी? गुट निरपेक्षता, अर्थात किसी भी गुट में शामिल नहीं होना, दोनों गुटों के साथ समान दूरी बनाए रखना और आवश्यकता अनुसार इन दोनों देशों में ज़रूरत पड़ने पर इनसे अपने आर्थिक, राजनैतिक, सैन्य विकास के लिए इनसे बातचीत करना और व्यापार करना। ऐसी स्थितियों में यदि सोवियत संघ ने भारत को बार-बार उनको अपनी सैन्य सामान, हथियार, अन्य चीज़ें भारत को यदि उसने देने में सरल शर्तें सामने रखी हैं तो स्वाभाविक था कि भारत का उस ओर झुकाव ना हो, लेकिन भारत उन देश के साथ, सोवियत संघ के साथ अपने व्यापार रिश्ते बनाएगा। तो पहला यदि हम मुद्दा देखें आर्थिक मुद्दे पर, सोवियत संघ, यानी हम पतन के पहले की बात कर रहे हैं, 1990 के पहले की, सोवियत संघ आर्थिक मुद्दों में उसने भारत को बहुत मदद की है। जितने कई जो भारत के जो स्टील प्लांट हैं, बड़े-बड़े जो विशालकाय स्टील प्लांट, भिलाई, बोकारो और भिलाई, बोकारो, विशाखापट्टनम, ये जो सार्वजनिक उपक्रम हैं, इन स्टील प्लांट की पूरी तकनीक और उसका पूरा पैसा भी सोवियत संघ ने दिया। और ऐसे समय में भारत को इस प्लांट को लगाने में मदद की जब अन्य देश भारत के लिए सामने नहीं आ रहे थे। उसका कारण स्वाभाविक था कि अन्य देश मतलब गैर साम्यवादी गुट के देश जो अमेरिका की तरफ थे, ये लोग कुछ अन्य शर्तें भारत से पूरी करवाना चाहते थे। भारत अपनी विदेश नीति में किसी भी तरह की दखल पसंद नहीं कर रहा था, इसलिए यह एक ऐसा मौका था जब सोवियत संघ ने भारत को मदद की और ऐसी मुश्किल स्थितियों में इस्पात संयंत्रों की स्थापना में, साथ ही BHEL Bharat heavy electricals limited, इसके लिए जो संयंत्र और मशीनरी आदि की जरूरत पड़ी, इसकी आर्थिक और तकनीकी दोनों सहायता हमें सोवियत संघ ने उस काल में दी। इसके साथ रूस की जो मुद्रा है उसका नाम है रूबल। जैसे भारत की मुद्रा रुपए कहलाती है, रूस की मुद्रा रूपल कहला रूबल कहलाती है। तो इस काल में विदेशी मुद्रा की कमी जब भी भारत को हुई और उस कमी के कारण जब उसको विदेश से कुछ चीज़ें आयात करने में दिक्कत होती थी तो सोवियत संघ पेश करता था अपने को इस रूप में, एक मित्र के रूप में, और रुपए में भी व्यापार करने को तैयार रहता था। तो रूबल की कमी रहते समय भारत को दिक्कतें नहीं आई और सोवियत संघ ने भारत के साथ रुपए में भी व्यापार करने को अनेकों बार सहमति दी। ये एक बहुत अच्छे मित्र की तरह सोवियत संघ ने भारत से संबंध निभाए। दूसरा पहलू राजनैतिक। राजनैतिक पहलू में सोवियत संघ की मदद या सोवियत संघ का के द्वारा भारत का समय समय पर पक्ष लिया जाना भारत के लिए बहुत अहम था। उसकी विदेश नीति काफ़ी कुछ इस बात पर आधारित थी कि सोवियत संघ हमारे कुछ मुद्दों पर, विवादित मुद्दों पर क्या पक्ष लेता है और सोवियत संघ सदैव भारत के पक्ष में रहा। उदाहरण के लिए कश्मीर का मामला जो इतना विवादित रहा है और जो मामला यूएनओ में, संयुक्त राष्ट्र संघ में और सुरक्षा परिषद में बारंबार उठाया गया है, वहाँ पर सोवियत संघ ने भारत के रुख का हमेशा समर्थन किया है। जब हमारे संघर्ष के गाढ़े दिन आए, विदेशी मामलों में जब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी आ गई और 1971 का जो पाकिस्तान का युद्ध हुआ, उस युद्ध के दौरान भी सोवियत संघ ने भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंच पे संबल दिया, उसे सपोर्ट किया और उसका पक्ष रखा। इस प्रकार पूरी दुनिया के सामने उसने यह बात बारंबार दिखाने का प्रयास किया और उसको दिखाने में कोई हिचक नहीं की कि वह भारत को एक अपना अटूट मित्र मानता है। जो भारत भी इस मामले में सोवियत संघ का पक्ष जब जरूरत हुई तो लेता रहा। ताली तो एक हाथ से तो नहीं बजती। तो यदि सोवियत संघ सतत रूप से भारत का पक्ष ले रहा है तो जब तब भारत के लिए संभव हुआ उसने विदेशी मामलों में सोवियत संघ का समर्थन किया है अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर, और उसके साथ ही उसने बहुत महत्वपूर्ण तरीके से इस समर्थन को प्रदर्शित किया है, क्योंकि उसे सुनिश्चित करना था भारत को कि वह रूस का किसी सोवियत संघ का यदि इस मामले में किसी एक मुद्दे पर समर्थन कर रहा है तो इसका अर्थ ये नहीं कि वह उसके गुट का है। भारत ने किसी भी सैन्य गुट में संधि नहीं की थी, न वॉरसॉ पैक्ट का वो हिस्सा था, न नाटो का हिस्सा था। तो इस प्रकार भारत अपनी निरपेक्षता बनाए रखते हुए मुद्दे दर मुद्दे पर इन दोनों ध्रुवों का समर्थन या विरोध करता रहा। और देखा जाए तो इतिहास में भारत को रूस के मुद्दों को, सोवियत संघ के मुद्दों को समर्थन करने के मौके ज़्यादा आए। अप्रत्यक्ष रूप से ही उसने समर्थन किया हो, लेकिन भारत ने समर्थन किया। तीसरा मुद्दा वह है सैन्य। सैन्य मामलों में सोवियत संघ का क्या स्टैंड था, उसने क्या आ, वो अपनाया, नीति अपनाई। बेबाक, बिना किसी शंका के, बिना किसी संदेह के कहा जा सकता है कि सैनिक हथियारों की आवश्यकताएँ, तकनीकी आवश्यकताएँ, भारतीय सेना के आधुनिकीकरण, इस सब चीज़ों में सोवियत संघ ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। उसने ऐसे वक्त में भारत को साजो सामान दिए, ऐसे वक्त में भारत को तकनीकी मदद की, ऐसे वक्त में भारत को आ, को ट्रेनिंग आदि दे, भारतीय सैनिकों की ट्रेनिंग आदि में मदद की, जब दूसरे देश सामने नहीं आ रहे थे, जब अन्य देश तैयार नहीं थे। भारत में कई समझौते सोवियत संघ के साथ हुए हैं, जिसमें संयुक्त अभ्यास, संयुक्त प्रशिक्षण और संयुक्त रूप से सैन्य उपकरण बनाने के भी समझौते शामिल हैं। यानी रूस ने तकनीकी मदद देने में भी आ, कोई आ, गला शिकवा नहीं किया और हमेशा भारत की मदद के लिए सामने रहा। आर्थिक, राजनैतिक और सैन्य मामलों के बाद हम समझ सकते हैं कि सोवियत संघ के संबंध भारत से कितने प्रगाढ़ रहे और इसी प्रगाढ़ संबंधों की परिणति भारत और सोवियत संघ के बीच के सांस्कृतिक और अन्य मुद्दों पर देखा जा सकता है। स्पष्ट गोचर है, दृष्टिगोचर है। भारतीय फ़िल्में राज कपूर, आवारा और राज कपूर के गाने, सुनील दत्त, इन लोगों की फ़िल्में सोवियत संघ में बहुत पॉपुलर थी, बहुत चली। तो ये जो कैरेक्टर जिनके मैंने नाम लिए, ये लोग वहाँ बहुत प्रसिद्ध हुए। ऐसे ही फ़िल्मों के अलावा आ, हम देखें तो सांस्कृतिक फ़ील्ड में भी बहुत एक दूसरे के यहाँ जाना आना हुआ, कई समझौते हुए। पुपुल जयकर जो किसी समय भारत के सांस्कृतिक क्षेत्र में एक बहुत बड़ा नाम था, उन्होंने एक अंतर्राष्ट्रीय भारत महोत्सव की योजना बनाई थी और हर वर्ष विभिन्न देशों में ये कार्यक्रम होते थे। सोवियत संघ में ये कई बार ये कार्यक्रम हुए ताकि भारत की संस्कृति का प्रचार प्रसार हो और सोवियत संघ की संस्कृति का प्रचार प्रसार भी भारत में हो। दोनों की जनता, दोनों के नागरिक एक दूसरे के सामाजिक जीवन को भी जाने। तो इस उद्देश्य से ये सब काम होते थे। भारतीय लेखक और उसके अलावा भारत के बहुत से कलाकार, बहुत सारी यात्राएँ उन्होंने सोवियत संघ में की। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय अपनी रूस की यात्राओं के लिए तिब्बत के आगे उसके लिए बहुत प्रसिद्ध हुए। उनकी जो लेखनी है इन यात्राओं के, वह विश्व प्रसिद्ध हैं। सो ये सब इसलिए संभव हुआ क्योंकि भारत के संबंध सोवियत संघ से प्रगाढ़ थे, बहुत अच्छे थे। अब हम आते हैं भारत को निम्न में रूस से लाभ। रूस से भारत को क्या लाभ मिला? जो सोवियत संघ का हिस्सा तो था उस समय, लेकिन फिर भी एक अहम हिस्सा था। जैसे मैंने पहले बताया कि 15 जो सोवियत संघ के भाग मोटे-मोटे थे, उनमें रूस जो था वो सर्व से सबसे ज़्यादा शक्तिशाली था। तो भारत के रूस व अन्य गणराज्यों से भी बड़े अच्छे संबंध रहे, विभिन्न क्षेत्रों में योगदान रहा। और उस योगदान के साथ यदि हम रूस की बात करें सोवियत संघ के काल के समय की, यानी 1990 की, तो पहला रूस ने भारत को अंतरिक्ष के मामले में बहुत मदद की। अंतरिक्ष संबंधी टेक्नोलॉजी, अंतरिक्ष उद्योग, आर्यभट्ट, एप्पल, ये आपने सुना होगा, ये भारत की सैटेलाइट थी जिसको भारत ने सफलतापूर्वक लॉन्च किया स्पेस में। इनके आने के पूर्व अंतरिक्ष तकनीक में, अंतरिक्ष टेक्नोलॉजी में सोवियत रूस ने भारत को बहुत मदद की। दूसरा, रूस ने अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर भी भारत को मजबूत संबल दिया, विशेषकर आतंकवाद, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के मामले में उसने भारत के पक्ष को हमेशा सराहा है। तीसरा, भारत जो है वह रूस का दूसरा सबसे बड़ा हथियार आयातक देश है। यानी रूस जित जो हथियार बनाता है उसकी बहुत बड़ी संख्या वह भारत के लिए बनाता है, भारत के अनुरोध पर, भारत की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए। और इस प्रकार भारत रूस के संबंध सैन्य मामले में ऐसे थे कि भारत रूस के सैन्य हथियारों की खरीदारी में दूसरा सबसे बड़ा देश था।
इसके साथ ही आ, ये भी जानना ज़रूरी है कि ये खरीदारी, सैन्य आधुनिकीकरण, सैन्य हथियारों का इतना जखीरा भारत में लाने की ज़रूरत क्या थी, खासकर जब भारत विकसित देश नहीं होकर के भी होते हुए भी एक तरीके से निर्धन या विकासशील देश था। ज़रूरत इसलिए थी कि भारत की आप सीमाएँ देखें, चारों तरफ बहुत बड़ी सीमा है, चाहे जल सीमा हो चाहे थल सीमा हो। केवल उत्तर में हिमालय की ऊंची ऊंची पर्वतों को छोड़ दें तो बाकी जगह हमारा जो हमारी जो सीमा है पूरी पोरस है। इन सीमाओं की सुरक्षा के लिए आवश्यक है कि हम पर्याप्त रूप से सैनिकों का आधुनिकीकरण, सैनिकों के हथियारों का आधुनिकीकरण समय समय पर करते रहें और उसकी पर्याप्त संख्या रखें, और साथ ही ये तकनीक भी रखें कि ये हथियार जो हम उनसे लेते हैं उसे हम मेंटेन भी कर सकें। तो इस प्रकार इस कारण हमको उनसे हथियारों की बहुत ज़रूरत पड़ती थी। चौथा क्षेत्र जहाँ पर रूस ने सोवियत संघ का हिस्सा होते हुए 1990 से पूर्व समय समय पर भारत की बहुत मदद की, वह था ऊर्जा का क्षेत्र। ऊर्जा टेक्नोलॉजी, इसमें उसने भारत को काफ़ी मदद की है। और एक समय ऐसा भी था जब विश्व की राजनीति में भारत किसी कारणों से अलग थलग पड़ने लगा था और उस समय सोवियत संघ या रूस के द्वारा की गई मदद हमारे लिए बहुत काम की रही।